इस समाचार की प्रायो जख हैं मौनिका बैकरी, दो बटा तीन, क्रांती क्रपलानी नगर, अनपुर्णा मिन रोड, महरास्ट बैंक के सामने इंदोर इस निउस के प्रायो जख हैं दास बेकर्स, स्थान, शिवशक्ति विला, प्लॉट नमबर 87, स्किम नमबर 103, दुकान नमबर 2, केशरबाग ब्रिश के पास इंदोर दरसल शराब मामले में कई समन भेचने के बाद दिलने के मुख्य मंतरी अर्विन केजरिवाल, ED के समक्ष पेश नहीं हुए तो दसवे समन के दौरान गुरुवार देर शाम, अर्विन केजरिवाल को गिरफतार कर लिया गया जिसके बाद पूरे देश में आमादमी पार्टी, ED के विरोध में उतर आई है इसे कड़ी में, M.G. रोड सिथ स्ट्रीट प्रेस कलब परीसर में इंदोर के विधान सबाग शेतिकरमांग एक के आमादमी पार्टी के पृत्याश्य रह चुके अनुराग ज्यादव ने अन्ने निताओं के साथ एक प्रेसवारता की और ED, CBI जैसी जाज़ अजेंसियों पर कई आरूप लगाए उन्होंने भाजपा की मोदी सरकार को इस दौरान जम कर घेरा देखें सराब भोटाला उसको तो भी दिवत बनाया गया है उनका मूल उद्देश था गिरफतार करना क्योंकि बढ़ती हुई लोग प्रेता आपकी आज दस सालों में राश्टी पार्टी है और हिंदुस्तान का बच्चा-बच्चा केजरिवाल जी के बिचारों को जानता है कि कोई गरीव आदमी का पढ़ाना हो तो इसकूल एक ही नेता बनाएगा अर्विन केजरिवाल अगर अस्पताल बनाना हो तो उनको एक ही आशा है कि केजरिवाल जी ही बनवाएंगे उन्हें मोदी जी कोई आशा नहीं थी ये चीज मोदी जी और बीजेपी सरकार देख रही थी कि सबस्यादा नुक्सान पहुचाने वाली पार्टी कौन सी है तो उन्हें सबसे साफ रू से कोई भी माम लाओ उन्हें के लोगों को गिरफतार करना है कि सब्सक्राइब को देख लीजे जिनने पुल्वावा माला बुद्दा उठाया था अभी इलेक्टरोल बॉंड्स है पाकिस्तान जैसी एजेंसियों ने इनको बीजेपी को चंदा दिया है तो आप क्या एक्स सब्सक्राइब करें कि यह पार्टी हम को हरा सकती है जैसे केज़िवाल जी ने कहा था कि 29 में हम बीजेपी मुक्त करेंगी आमादू पार्टी हमने पहले मीडिया कॉन्फरेंस में कहा था कि अरविन केजरिबाल को गिरफ्तार कर सकते हैं उनको विचार जो अच्छे विचार जो देश को विखसित बनाने वाले विचार आपने मीडिया के माध्यम से पता करा होगा कि हमारा देश अब विकास सिल्गी स्रेंडी से है यह लेकल ऑंटें होना हैसे और बाहर निकलना और पूरे देश में आमाधी पार्टी बीजे पी वल्टी इसमरेमें था कि में किया ता कि उसले किया था कि हमें कोई दल से लेना देना हैं हमें जनता से लिना देना है और इस तरह की डिक्टरिशिप जो ताना शाहिए उसकी लड़ाई सब को मिलके लड़ना पड़ेगी फिर देखेंगे को नष्टाचारी पहले तो वीजेपी को अटाना जरूरी है वह इसले अटाना जरूरी है कि और जो माफ कीजे चंडी गड़ में जो आपने देखा मीडिया के माध्यम से सीधे सीधे वोटों की चोरी करते हैं आज इलेक्शन कमिशन जित्ती भी एजनसी हैं सब इनके साथ हैं कराना चाहिए न हमस्क फेंस कर आते हैं यही चीज सबसे जाएधा कोश्चन और प्रस harness करने वाली आमादी माधी पार्टी केजरिवाल को गिरफ檸ार करके लिट टोड़ना चाहिए